इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते।
दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Endogest Capsule के बारे में। Endogest Capsule का उपयोग महिलाओं में बांझपन के इलाज और प्रेगनेंसी रहने के लिए किया जाता है। महिला बांझपन एक ऐसी स्थिति है जिसमें कम से कम एक वर्ष तक नियमित असुरक्षित संभोग यानी अनप्रोटेक्टेड सेक्स के बावजूद भी महिला प्रेग्नेंट नहीं हो पाती है। Endogest Capsule एक प्राकृतिक महिला हार्मोन प्रोजेस्टेरोन है। इसका उपयोग मेंस्ट्रुअल साइकिल यानी मासिक धर्म और प्रेगनेंसी से जुड़े समस्याओं के इलाज के लिए किया जाता है जो हार्मोनल असंतुलन के कारण होती हैं। Endogest Capsule का उपयोग महिला बांझपन के उपचार में किया जाता है। आप जानते हैं ये दवाई किस प्रकार से काम करती है। Endogest Capsule में प्रोजेस्टेरोन होता है जो ओव्यूलेशन और मासिक धर्म यानी मेंस्ट्रुअल साइकिल के रेगुलेशन में महत्वपूर्ण है। शरीर में अगर प्राकृतिक प्रोजेस्टेरोन की कमी के कारण कई महिलाओं की मेंस्ट्रुअल साइकिल रेगुलर नहीं होती है, ये दवाएं लेने से एमसी रेगुलर हो जाती है और ये दवा गर्भाशय की परत यानी एंडोमेट्रियम को मोटा करके प्रेगनेंसी के लिए गर्भाशय को तैयार करने में मदद करती है। इससे प्रेग्नेंट होने की संभावना बढ़ जाती है। प्रेग्नेंट होने के बाद भी आपको इस कैप्सूल को कुछ समय तक जारी रखने के लिए कहा जा सकता है। Endogest Capsule में 100 मिलीग्राम, 200 मिलीग्राम, 300 मिलीग्राम और 400 मिलीग्राम ऐसे चार प्रकार आते हैं। Endogest Capsule के साइड इफेक्ट क्या हो सकते हैं? पेट में दर्द, जी मिचलाना, योनि से रक्तस्राव, सूजन, बालों का झड़ना, पेट में सूजन, सिर दर्द, ब्रेस्ट दर्द, उल्टी करना, योनि में इन्फेक्शन। ज़्यादातर साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह की ज़रूरत नहीं पड़ती और जैसे ही आपका शरीर दवा के हिसाब से ढल जाता है, ये अपने आप गायब हो जाते हैं। अगर ये बने रहते हैं या आप इनसे परेशान हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। तो दोस्तों, ये थी Endogest Capsule के बारे में जानकारी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।